Hello Everyone, आज का हमारा टॉपिक है How to Block USB Port via GPO in Server 2016 तो वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले उपिन करेंगे Server Manager और क्लिक करेंगे Tools पे Select करेंगे Group Policy Management Group Policy Management अब आप देखेंगे Left Side पे आपके काफी सारा Options आ रहा हुँगे इसमें आप अपनी डुमेन पे राइट क्लिक कीचेगा और Select कीचेगा Create a GPO in this Domain जैसे आप क्लिक करेंगे यहां पे आपके पास जो है वो नाम पुचेगा जो भी Policy आप बना रहों इसका नाम रख सकते हैं मैं लिख देता हूँ Users USB Block Underscore देजिएगा Space नहीं चलता है ओके करते हैं इसको लेफ साइट पे आप देख सकते हैं Policy का नाम लिखा आ चुका है राइट क्लिक करेंगे इस पे और Select करेंगे Edit एक और विंडो ओपन होई शुके जिसका नाम है Group Policy Management Editor इस पे आप जाएंगे, पॉलिसी पे क्लिक करेंगे यहां पे देखिएगा Administrative Templates लिखाव होगा इस पे डबल क्लिक कीचेगा सिस्टम पे डबल क्लिक कीचेगा नीचे कीचेगा और यहां पे आप देखिएगा आपके पर लिखावा रहा होगा Removable Storage Access इस पे डबल क्लिक कीचेगा इस विंडो को भी बड़ा कर लें ताकि आप लोग को सही नाज़र आ जाए यहां पे आप देख सकते हैं पॉलिसी का नाम लिखावा है All Removable Storage Classes यहां पे आप देख सकते हैं कि Enable हो चुक है एक चीज में आप को और बताता हूं इनको बन करते हैं इस विंडो को बन कर दीचे का पॉलिसी आपकी Enable हो चुक है लिखा वा रहा है Link Enable यहां पे अगर आप Specific Users का नाम देदेंगे तो सिर्फ उनी Users पे एफेक्ट करेगी यह पॉलिसी I hope आप लोग को समझ भाए होगा किस तरह से हम Users की USB Ports को ब्लॉक करते हैं अगर आप लोगे वीडियो पसंद आई तो प्लीज को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा बैल आइकन पर क्लिक कीजेगा ताके मजीद आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो